वेलकम स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे compounds of S block element और पिछले लेक्चर में हमने बात की थी कि डिफरेंट टाइप के कॉम्प्लेक्स जो अल्कली मेटल और अल्कलाइन अर्थ मेटल बनाते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Oxide एंड हाइड्रोक्साइड्स के बारे में। जो अल्कली मेटल हैं ये डिफरेंट टाइप के Oxides शो करते हैं, जिनमें से पहला है नॉर्मल Oxide, दूसरा है Peroxide और तीसरा है Superoxide। आप सभी को पता है कि जो Oxide स्पीसीज है वो होती है ऑक्सीजन टू माइनस, यानी एक ऑक्सीजन एटम उसके ऊपर दो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन। जो Peroxide स्पीसीज होती है उसके अंदर एक ऑक्सीजन दूसरे ऑक्सीजन से बाइंड रहता है और दोनों ऑक्सीजन के ऊपर minus one minus one charge होता है। तो ऑन दी होल इस पूरे स्पीसीज यानी Peroxide स्पीसीज के ऊपर ओ टू दो एटम ऑक्सीजन के यानी ओ टू मॉलिक्यूल एक और माइनस टू चार्ज रहता है। और जो Superoxide हैं इसके अंदर ऑन दी होल पूरे एक मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के ऊपर एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होता है, यानी कि माइनस वन चार्ज होता है। तो जो अल्कली मेटल हैं इनके Oxide, Peroxide और Superoxide तीनों पॉसिबल हैं, बट उनकी जो स्टेबिलिटी है वो वेरी करती है। जैसे अगर मैं लिथियम की बात करूं तो लिथियम का Oxide ज़्यादा स्टेबल है, सोडियम का Peroxide ज़्यादा स्टेबल है, और जो सोडियम के बाद वाली मेटल है जैसे पोटाशियम, रबिडियम और सीजियम, उनके Superoxide ज़्यादा स्टेबल है। इसकी वजह क्या है? देखो जो लिथियम का साइज है वो काफ़ी स्मॉल है, लिथियम सबसे स्मॉल एलिमेंट है अल्कली मेटल में। अब जो स्मॉल कैटायन है वो स्मॉल एनायन के साथ बॉन्ड बनाना प्रेफर करेगा। ओ टू माइनस यानी Oxide आयन जो है वो ज़्यादा छोटा है, सबसे छोटा है, तो जो लिथियम कैटायन सबसे छोटा उसके साथ बॉन्ड बनाना ज़्यादा प्रेफर करता है। लैटिस एनर्जी का फैक्टर लगता है यहाँ पे। सेकेंडली जो सोडियम है उसका साइज लिथियम से बड़ा है, तो वो इससे बड़ा जो एनायन है यानी कि Peroxide एनायन, इसके साथ बॉन्ड बनाना ज़्यादा प्रेफर करता है। और जो बाकी वाली नीचे वाली मेटल हैं उनका साइज काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो उनके कैटायन बड़ा होने की वजह से जो उनके Oxide, Peroxide और Superoxide की स्टेबिलिटी है वो डाउन द ग्रुप ऐसे है कि पहले वाला Oxide, सेकंड Peroxide और उसके बाद वाले Superoxide. अब इनकी प्रॉपर्टी देखते हैं। देखो जितने भी Oxide हैं अल्कली मेटल सभी के सभी क्या हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव इन नेचर हैं। इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट के जो Oxide होते हैं वो बेसिक नेचर के होते हैं। अगर लिथियम Oxide की बात करूं, लिथियम Oxide में क्या है, लिथियम के ऊपर प्लस वन चार्ज और Oxide आयन के ऊपर ओ टू माइनस चार्ज, तो दो लिथियम कैटायन और एक Oxide कैटायन मिलके एल आई टू ओ बनाते हैं, यानी कि जो लिथियम Oxide है उसका फॉर्मूला क्या होगा, एल आई टू ओ। अगर लिथियम Oxide या सोडियम Oxide या फिर पोटेशियम Oxide को वाटर में डिसॉल्व किया जाए तो ये इनके रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्साइड बनाते हैं, और हाइड्रोक्साइड बेसिक इन नेचर के होते हैं। आपको पता है NaOH और KOH तो काफी स्ट्रॉन्ग बेस हैं। अब लिथियम हाइड्रोक्साइड की अगर मैं बात करूं तो लिथियम हाइड्रोक्साइड की जो सोल्यूबिलिटी है वो काफी कम होती है, बाकी जो हाइड्रोक्साइड हैं उनकी सोल्यूबिलिटी अच्छी होती है। वजह क्या है? वजह है लैटिस एनर्जी। जो लिथियम हाइड्रोक्साइड है इसमें जो लिथियम की लैटिस एनर्जी है वो काफी ज्यादा है, वो उसकी हाइड्रेशन एनर्जी से भी ज्यादा है। जिसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होती है वो सोल्यूबल जल्दी हो जाता है, जिसकी लैटिस एनर्जी ज्यादा होती है वो सोल्यूबल कम होता है। यहाँ पे जो लैटिस एनर्जी है लिथियम की वो भी ज्यादा, हाइड्रेशन एनर्जी वो भी ज्यादा, लेकिन कंपेयर करें तो लैटिस एनर्जी लिथियम केस में ज्यादा है। लैटिस एनर्जी अगर विन करेगी तो सोल्यूबिलिटी कम होगी। बाकी वाले अगर हाइड्रोक्साइड की बात करें तो उनके अंदर लिथियम से लैटिस एनर्जी भी कम होगी और हाइड्रेशन एनर्जी भी कम होगी, बट हाइड्रेशन एनर्जी यहाँ पे विनर हो जाती है। लैटिस एनर्जी की वैल्यू बेशक ज्यादा हो लेकिन हाइड्रेशन एनर्जी से थोड़ा कम होती है। जहां पे भी हाइड्रेशन एनर्जी विन करेगी वो कंपाउंड सोल्यूबल होगा। तो नीचे वाले जो हाइड्रोक्साइड हैं उनकी सोल्यूबिलिटी ज्यादा होती है और लिथियम की सोल्यूबिलिटी थोड़ी कम होती है। अगर डाटा देखें तो लिथियम का जो है 13 ग्राम पर 100 ग्राम वाटर के अंदर सोल्यूबिलिटी है 25 डिग्री सेल्सियस पे, सोडियम की 108, पोटेशियम की 112, रबिडियम की 197 और सीजियम की 385 ग्राम पर 100 ग्राम वाटर के अंदर। अब ये हाइड्रोक्साइड हैं, ये बेसिक इन नेचर हैं, ये तो सभी को पता है, बट इनकी एक और स्पेशल प्रॉपर्टी है कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको एब्जॉर्ब करके, अगर एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड है, अगर वहां पे सॉल्यूशन रखा जाए अल्कली मेटल के हाइड्रोक्साइड का, तो उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं और वहां पे कार्बोनेट बना लेते हैं रिस्पेक्टिव मेटल का। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड है, अगर ये एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्शन करता है तो सोडियम कार्बोनेट बना लेता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। अब इनके अंदर भी जो लिथियम हाइड्रोक्साइड है उसका मोलिकुलर वेट कम होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड का उससे ज्यादा, पोटेशियम का उससे ज्यादा, रबिडियम का उससे ज्यादा और सीजियम का उससे ज्यादा। तो जो लिथियम हाइड्रोक्साइड है उसका मोलिकुलर वेट कम होने की वजह से स्पेसशिप्स के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करवाने का काम इससे लिया जाता है। करवाया NaOH से भी जा सकता है, बट जो लिथियम हाइड्रोक्साइड है उसका जो मोलिकुलर वेट कम है तो वो कम वेट का होगा। लाइट वेट जो मटेरियल है उनका यूज किया जाता है स्पेसशिप्स में ताकि लॉन्चिंग वेट कम रहे।
ऑक्सीजन को अगर Peroxide या Superoxide बनाना है तो उसके लिए उसको रिड्यूस होना पड़ेगा। तो उस रिडक्शन के लिए यूज करते हैं अल्कली मेटल का अमोनिया सॉल्यूशन। आपको पता है अल्कली मेटल के अमोनिया सॉल्यूशन के अंदर सोल्वेटेड इलेक्ट्रॉन या अमोनिएटेड इलेक्ट्रॉन होता है जो कि हाईली रिड्यूसिंग कैरेक्टर का होता है, तो वो इजीली ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को Peroxide या Superoxide में कन्वर्ट कर देता है, जिससे हम जो मॉलिक्यूल बना रहे हैं मेटल का Peroxide या Superoxide वो प्रिपेयर हो जाए। अगर एल्कलाइन अर्थ मेटल्स की बात की जाए, यानी beryllium, magnesium, calcium, strontium and barium, तो ये सारे के सारे डाई पॉजिटिव कैटायन बनाते हैं। और अगर इनके Oxide की बात की जाए तो ये जनरली सभी के सभी Oxide बनाते हैं, जिनका मोलिकुलर फॉर्मूला होता है MO, क्योंकि Oxide के ऊपर टू नेगेटिव चार्ज एक ऑक्सीजन एटम के ऊपर, और जो एल्कलाइन अर्थ मेटल हैं इनके ऊपर प्लस टू चार्ज होता है। तो जनरली जब Oxide बनाते हैं तो इनका मोलिकुलर फॉर्मूला होता है MO, जैसे बेरिलियम का BeO, magnesium का MgO, calcium का CaO। But down the group अगर जाते हैं तो जिस तरीके से अल्कली मेटल में था कि फर्स्ट जो था वो Oxide बनाना प्रेफर करता था, सेकंड Peroxide और बाद वाले Superoxide, यहाँ भी फर्स्ट कुछ एलिमेंट तो Oxide बनाना प्रेफर करते हैं और जो स्ट्रोंशियम और बेरियम है वो तो Peroxide की फॉर्म में भी स्टेबल रहते हैं। हाँ, Superoxide नहीं बनते लेकिन Peroxide बनते हैं बेरियम और स्ट्रोंशियम के। तो जो उनका मोलिकुलर फॉर्मूला होगा, अ, Peroxide का, वो फॉर्मूला होगा, क्योंकि मेटल के पास क्या होगा, टू पॉजिटिव चार्ज होगा, और जो Peroxide है उसके अंदर एक O2 के ऊपर दो नेगेटिव चार्ज होगा, तो जो मोलिकुलर फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा MO2। जबकि सेम इस तरीके का मोलिकुलर फॉर्मूला अल्कली मेटल में Superoxide का था। क्यों? क्योंकि वहां पे मेटल तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में थी। मेटल अगर प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो उस केस में जो Superoxide है उसके ऊपर माइनस वन चार्ज होता है, तो उसका जो मोलिकुलर फॉर्मूला MO2 बनता था किसका, Superoxide का। यहाँ पे मेटल डाई पॉजिटिव कैटायन होने की वजह से ये फॉर्मूला बन रहा है Peroxide का। अब ये भी सारे के सारे क्या हैं, बेसिक इन नेचर होंगे, क्योंकि अल्कलाइन अर्थ मेटल है। बट जो बेरिलियम है, बेरिलियम का जो हाइड्रोक्साइड बन है, यानी बेरिलियम का Oxide जब वाटर में डिसोल्व किया जाए तो उसकी जो नेचर है वो एम्फोटेरिक होती है।
मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यानी मैग्नीशियम Oxide का जो वाटर में सॉल्यूशन है वो लिटिल बेसिक होता है, और जो बाद वाले जितने भी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बढ़ेगी जैसे भी मेटल की, वैसे वैसे जो बेसिक करेक्टर है Oxide का या फिर हाइड्रोक्साइड का वो बढ़ता जाएगा। अगर बात करें इनकी सोल्यूबिलिटी की, तो बेरिलियम और मैग्नीशियम के जो Oxide हैं इनकी सोल्यूबिलिटी बेहद कम होती है, बहुत कम होती है। लेकिन इसके बाद वाले जो Oxide हैं उनकी सोल्यूबिलिटी ठीक ठाक होती है, वो वाटर में सोल्यूबल होते हैं। अब क्यों बेरिलियम और मैग्नीशियम के जो Oxide हैं वो कम सोल्यूबल होते हैं? क्योंकि उनके लिए जो लैटिस एनर्जी है वो एक्सीड कर जाती है हाइड्रेशन एनर्जी। हालाँकि इनमें भी देखो साइज जितना छोटा होता है उतनी ही लैटिस एनर्जी भी ज्यादा होती है और उतनी हाइड्रेशन एनर्जी भी ज्यादा होती है। बट विनिंग फैक्टर देखना होता है कि बेरिलियम के केस में और मैग्नीशियम के केस में जो लैटिस एनर्जी है वो हाइड्रेशन एनर्जी से ज्यादा होती है। दोनों ही ज्यादा होंगी, बेरिलियम केस में लैटिस भी ज्यादा है, हाइड्रेशन भी ज्यादा है, लेकिन विनिंग कौन है? लैटिस है। मैग्नीशियम केस में भी हाइड्रेशन भी ज्यादा है और लैटिस भी ज्यादा है, लेकिन विनिंग कौन है? Lattice energy. Lattice energy win करेगी तो सोल्यूबिलिटी कम होगी, इनसोल्यूबल होगा। लैटिस एनर्जी ज्यादा होगी तो कंपाउंड कम सोल्यूबल होगा, इनसोल्यूबल होगा। लैटिस एनर्जी अगर कम होगी, हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होगी तो कंपाउंड इजीली सोल्यूबल होगा।